Hello everyone, welcome back to my channel start with art. So आज की वीडियो में मैं आपके लिए generalawareness के क्वेश्चंस लेके आई हूँ BFA cuet 2023 के, ठीक है। इसमें हम आज के बाकी के क्वेश्चंस कवर करेंगे एंड ये continuously back to back videos अब आने वाली है आपके पास। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, बिना टाइम वेस्ट के हम स्टार्ट करते हैं। The number of members in SAARC यानी कि S A A R C is, कितने मेंबर्स हैं एस ए ए आर सी में, ठीक है। There are total 8 members in S S A S A A R C. इसकी फुल फॉर्म है the South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और जियो पॉलिटिकल यूनियन है साउथ एशिया की, ठीक है। इसके अंदर कौन-कौन से मेंबर्स आते हैं? Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Maldives, Pakistan and Sri Lanka, ठीक है। इसके मेंबर्स को एक बार पढ़ लेना। सार्क में 8 मेंबर्स आते हैं, Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Maldives, Pakistan and Sri Lanka, ठीक है। ये सारे मेंबर्स आते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first navigator to sail around the world was, पहला नेविगेटर, ठीक है, दुनिया का चक्कर लगाने वाले पहले नाविक का क्या नाम था? दुनिया का चक्कर लगाने वाले पहले नाविक का नाम था मैगलन, ठीक है, मैगलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the headquarters of International Red Cross Society is at, headquarters कहाँ पर है इंटरनेशनल रेड सोसाइटी के? इंटरनेशनल रेड सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पर है? ठीक है, इसका मुख्यालय है जेनेवा में, यानी कि इसका हेडक्वार्टर्स है जेनेवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, International Court of Justice is at, International Court of Justice यानी कि न्याय के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में है, ये कहाँ पर है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है ये आपका है हॉग के अंदर, ठीक है, द हॉग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the headquarters of UNO is at, headquarters of UNO, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, सबको ही पता होगा, तो आई वांट कि इसका आंसर आप कमेंट करके बताएं मुझे, ठीक है। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ पर है? Headquarters of UNO, Geneva, Amsterdam, London या फिर New York. Comment down the answer of this question. And पिछली बार जो मैंने वीडियो में, वीडियो पार्ट फर्स्ट में जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर आई थिंक मैंने इंस्टा पे भी अपलोड कर दिया था, तो उसका आंसर था Lal Bahadur Shastri, man of peace जो है लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। इसका आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। द हेडक्वार्टर्स ऑफ यूएनओ कहाँ पर है, जल्दी से कमेंट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dronacharya award is presented in the sports to outstanding, किसको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है? ठीक है, द्रोणाचार्य पुरस्कार को खेल में उत्कृष्ट के लिए प्रस्तुत किया जाता है, किसको प्रस्तुत किया जाता है? कोचेज को, ठीक है। Dronacharya award is an award presented by the Ministry of Youth Affairs and Sports, ठीक है, Government of India for the excellence in sports coaching, ठीक है, तो ये कोचेस को दिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना है, द्रोणाचार्य अवार्ड कोचेस को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India conducted the nuclear explosion at Pokhran in, India ने जो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन कंडक्ट किए थे पोखरान में, परमाणु विस्फोट जो किया था वो कौन से सन में किया था? सो इसका आंसर है 1998, ठीक है, 1998।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका वाज डिस्कवर्ड बाय, ये क्वेश्चन भी सबको ही पता होगा। तो America was discovered by, America की खोज किसने की थी? कोलंबस ने, ठीक है, कोलंबस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is not regarded as a communist thinker. Not regarded, यहाँ पर नॉट पूछा गया है, क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है कि नॉट दिया गया है या नहीं दिया गया है। बहुत सारे बच्चे जल्दी जल्दी में who among the following is regarded as communist thinker ऐसे पढ़ के आंसर कर जाते हैं, ठीक है। सो नॉट और नहीं लिखा है, इसका ध्यान रखना है। सो इसका आंसर है चियांग की शेक। निम्नलिखित में से किसे कम्युनिस्ट विचारक नहीं माना जाता? चियांग काई शेक, ठीक है, चियांग काई शेक को जो है कम्युनिस्ट थिंकर नहीं थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first cricketer who scored more than ten thousand run in the test cricket is. पहला क्रिकेटर जिसने दस हज़ार से ज़्यादा रन जो है स्कोर किए थे टेस्ट क्रिकेट में, टेस्ट क्रिकेट में दस हज़ार से अधिक रन बनाने वाले क्रिकेटर का नाम है सुनील गावस्कर, ठीक है, सुनील गावस्कर। गाइज ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, generalawareness के हिसाब से देख सकते हो ना आपकी सारे जनरली जो क्वेश्चंस हैं वो इसमें मैंने इंक्लूड किए हैं। सो videos को पूरा एंड तक देखना एंड अपना क्विज लेकर जरूर देखना, एंड जितने भी पार्ट अपलोड हो रहे हैं सारे पार्ट्स को देखना ताकि आपके बहुत सारे generalawareness के क्वेश्चंस प्रिपेयर हो सकें एंड थ्योरी में आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर सको। सो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, Davis Cup is associated with the following sport. Davis Cup किस फील्ड में, यानी कि किस स्पोर्ट फील्ड में दिया जाता है, कौन से स्पोर्ट्स, अ, को दिया जाता है? Lawn tennis. Lawn tennis is the right answer. Next question है, who was known as the man of blood and iron. Man of blood and iron किसको कहा जाता है? Man of blood and iron, blood and iron के रूप में किसे जाना जाता है? बिस्मार्क, ठीक है, किसको जाना जाता है? बिस्मार्क को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first president of USA to visit India in his official capacity. अपनी आधिकारिक क्षमता में भारत का दौरा करने वाले संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन से थे जिन्होंने अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में इंडिया का टूर किया था? सो, इसका आंसर है एजनहोवर, ठीक है, एजनहोवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shakespeare was popularly known as. Shakespeare को किस नाम से जाना जाता था? बार्ड ऑफ एवन, सीबीएस, फुरर या आइकी। फुरर मैंने आपको बताया था लास्ट फर्स्ट वीडियो में कि फुरर कौन होता है, लीडर, ठीक है। तो शेक्सपियर को किस नाम से जाना जाता था? बार्ड ऑफ एवन, ठीक है। विलियम शेक्सपियर जो थे वो एक इंग्लिश पोएट थे, प्ले राइट थे, एक्टर थे और जो है वाइडली यानी कि पूरे ऑल ओवर, अ, वर्ल्ड में उनको एक ग्रेटेस्ट राइटर के रूप में माना जाता है इंग्लिश लैंग्वेज के लिए बेसिकली, ठीक है। और वो एक ड्रामेटिस्ट भी थे, प्री एमिनेंट ड्रामेटिस्ट थे। इनको जो है इंग्लैंड, अ, मतलब इंग्लैंड का नेशनल पोएट और बार्ड ऑफ एवन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first success, who was the first world surgeon to conduct successful heart transplant. पहले वर्ल्ड के ऐसे सर्जन का बताना है नाम जिसने सक्सेसफुली हार्ट ट्रांसप्लांट कंडक्ट किया था। तो इसका आंसर है डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड, ठीक है, डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड। सफल हृदय प्रत्यारोपण करने वाला पहला विश्व सर्जन कौन था? Doctor Christian Barnard.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is popularly known as the nightingale of India? Popularly known as the nightingale of India, ये भी सबको ही पता होगा क्योंकि हम बचपन से इस क्वेश्चन को पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। सो इसका आंसर है सरोजनी चट्टोपाध्याय नायडू। इनका पूरा नाम है सरोजनी चट्टोपाध्याय नायडू। सरोजनी नायडू इनको जो है बाय द नेम मतलब सोब्रिक्वेट के नाम से जानी जाती हैं, द नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, और ये इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट और पोएट थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which river is called as a South Indian Ganga? किस नदी को दक्षिण भारतीय गंगा कहा जाता है? यानी कि एक तरीके से गंगा दक्षिण भारतीय गंगा के नाम से जानी जाती है, तो कावेरी नदी, ठीक है। कावेरी नदी जो है दक्षिण भारतीय गंगा के नाम से जानी जाती है, यानी कि south Indian Ganga. Next question है, a great French philosopher who challenge the traditional school of thought, और इन्होंने लिखी थी the age of Louis fourteen and thereby paved the way to the French revolution. ऐसे हमें ग्रेट फ्रेंच फिलोसोफर का नाम बताना है जिन्होंने ट्रेडिशनल स्कूल ऑफ थॉट को जो है चैलेंज किया था और इन्होंने लिखी थी एज ऑफ लुइस फोर्टीन, और इन्होंने फ्रेंच रेवोल्यूशन स्टार्टिंग करने का मतलब एक तरीके से इन्होंने रास्ता बनाया था। तो इसका आंसर है वॉल्टेयर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first president of India to die in the harness was. पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो कि हार्नेस में मरे थे, हार्नेस यानी कि ऑफिस होता है, दोहन में मरने वाले भारत के पहले राष्ट्रपति कौन से थे? जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन जो थे थर्ड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, ठीक है, जो कि हार्नेस में मरे थे। और वैसे ये फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, सॉरी जो फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे हार्नेस में मरे थे, वैसे ओवरऑल इंडिया के ये थर्ड प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तीन मई 1969 को इनकी डेथ हुई थी, ओके। एन एजुकेटर और एक इंटेलेक्चुअल थे ये। Hussain was the country's first Muslim president and also the first to die in the office, okay. Zakir Hussain is the right answer. Next है Martin Luther King was a, Martin Luther King कौन थे? Black US civil rights leader. Martin Luther King जो थे वो एक अमेरिकन बैप्टिस्ट मिनिस्टर थे, एक्टिविस्ट थे, ह्यूमैनिटेरियन थे और जो है African American civil right movement के लीडर थे, ठीक है, black US civil rights leader थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first Indian women astronaut? सबको ही पता होगा, ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, कल्पना चावला। कल्पना चावला जो थी वो एक इंडो अमेरिकन एस्ट्रोनॉट थी एंड जो थी पहली विमेन थी इंडियन ओरिजिन की जो स्पेस में गई थी। She first flew on space shuttle Columbia in 1997 as a mission specialist and primary robotic arm operator, ठीक है। 1997 में स्पेस शटल में इन्होंने ट्रैवल किया था कोलंबिया इन 1997, ठीक है, कल्पना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is a prominent leader of the Narmada Bachao Andolan? इनमें से नर्मदा बचाओ आंदोलन के प्रोमिनेंट लीडर का हमें नाम बताना है, तो इसका आंसर है मेधा पटकर। मेधा पटकर। नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है एक सोशल मूवमेंट है जिसमें, जिसमें आदिवासी आते हैं, फार्मर्स आते हैं, इन्वायरमेंटलिस्ट आते हैं और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट आते हैं, और ये नर्मदा रिवर को जो है प्रिवेंट करते हैं इसके फ्लो को, ठीक है, जो कि जो नर्मदा का रिवर का जो नर्मदा रिवर का जो फ्लो है वो कौन-कौन से स्टेट से होकर जाता है, गुजरात से, मध्य प्रदेश से, महाराष्ट्र से, ऑल इन इंडिया में, ठीक है। सो ये इसको प्रिवेंट करते हैं।
नेक्स्ट है who is the first Indian to undertake a solo circumnavigation of the globe on the sixteen August 2010। पहला इंडियन जिसने solo circumnavigation of the globe on sixteen August 2010 को अंडरटेक किया था, इसका आंसर है दिलीप ढोंडे, कमांडर दिलीप ढोंडे, ठीक है। हिंदी में 16 अगस्त 2010 को विश्व के सोलो सरकम नेविगेशन के तहत आने वाले पहले भारतीय कौन है? कमांडर दिलीप ढोंडे, ठीक है। 16 अगस्त 2010 को विश्व के सोलो सरकम नेविगेशन के तहत आने वाले पहले भारतीय का नाम है commander Dilip Dhonde. Next and last question है the expression man of the masses is associated with. ये जो एक्सप्रेशन है मैन ऑफ द मासेस किससे एसोसिएटेड करता है? मैन ऑफ द मासेस, इसका आंसर है जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण जो थे वो एक इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे, सोशल रिफॉर्मर थे, पॉलिटिकल लीडर थे और इनको स्पेशली रिमेंबर किया जाता है इनकी नाइनटीन सेवेंटीज़ के ओपोजिशन जो कि इन्होंने, अ, किसके अगेंस्ट किया था? इंदिरा गांधी के, प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी के अगेंस्ट किए थे। For whose overthrow he called a total revolution. तो इन वो उसको क्या कहते थे? उनके ओवरथ्रो को कहते थे टोटल रेवोल्यूशन, ठीक है। सो गाइज आज की वीडियो में इतने क्वेश्चन ही एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे, कुछ नॉलेजेबल एंड वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी। सो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहले मैंने दो पार्ट अपलोड कर दिए, उनको ज़रूर देख लेना। लिंक या तो उनका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं CUET theory, ठीक है, CUET theory 2023। सो गाइज मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye. और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना।